साथियों नमस्कार। श्री विजय आर्ट की टीजीटी और पीजीटी आर्ट की क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए। देखिए, मैं अभी समाचार पत्र कल पढ़ रहा था तो उस समाचार पत्र में एक बहुत ही उपयोगी सूचना हम सब के लिए आई थी। सभी तरह के अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती के लिए इस आयोग का गठन किया जा रहा है। जो शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन किया जा रहा है, उसमें 12 सदस्यों की कमेटी ने शिक्षक भर्ती का प्रारूप मई के पहले हफ्ते में तैयार कर लिया था, लेकिन कुछ और प्रारूप शामिल करने के लिए पीछे पिछले हफ्ते सदस्यों की बैठक बुलाई गई। इस बैठक में जो शामिल किया गया उसमें यूपीटीईटी का प्रारूप शामिल किया गया, जो पिछले कई वर्षों से परीक्षा नियामक प्राधिकरण पीएनपी टीईटी कराता था। पीएनपी से ही बेसिक शिक्षा के स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती होती थी। चूँकि शिक्षक भर्ती का काम अब नया आयोग करेगा, इसलिए उसी आयोग को यूपीटीईटी की जिम्मेदारी दे दी गई है। एक और जो खास बात इसमें शामिल की गई है इस प्रारूप में, वो ये है कि वही atalawasiyvidhalयों में शिक्षकों की भर्ती अभी तक जो है उत्तर प्रदेश भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड कर रहा था। प्रदेश भर में atalawasiyvidhalaya इस वर्ष मंडल स्तर पर शुरू हो रहे हैं। आने वाले दिनों में यह भर्तियां भी नया आयोग कराएगा। यह इस आयोग की जो खास बात होगी वो ये होगी कि ये सिर्फ शिक्षकों के लिए है, वो चाहे हायर एजुकेशन के हों, डिग्री कॉलेजों के हों, या नीचे जो है वो बेसिक शिक्षा या अटल आवासीय। atalawasiyvidhalaya सरकार ने मंडल स्तर पर खोले हैं जो नवोदय विद्यालय की तर्ज पर काम करते हैं। विश्वस्त सूत्र ये बता रहे हैं कि 24 जुलाई को हाई कोर्ट में एक आयोग के गठन के लिए एक डेट लगी हुई है, एक केस है, तो ये संभावना व्यक्त की जा रही है कि अगले महीने जुलाई तक, जुलाई में जो है इस आयोग का गठन प्रयास करके सरकार के द्वारा कर लिया जाएगा, जिससे उसे जो है और फिर आगे की प्रक्रिया जारी रहेगी। अगर हमारी ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।